नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज एक बार फिर से आपके अपने चैनल Learning Empire पर मेरे यानी अनु के साथ। And as you all can see on your screen, आज का हमारा टॉपिक है NAZISM AND THE RISE OF HITLER। आज हम लोग बात करेंगे दोस्तों एक बहुत ही छोटी सी कहानी से जो 1945 समर में शुरू होती है। होता क्या है दोस्तों कि एक 11 साल का छोटा सा जर्मन बच्चा जिसका नाम हेलमुत होता है, वो अपने कमरे में बेड पे लेटा होता है और चुपके से वो अपने माता-पिता की बात सुनता है। वो सुनता है कि उसके पिता उसकी माता से कह रहे हैं कि समय आ गया है कि या तो मैं अपने पूरे परिवार को मार डालूं या फिर खुद ही सुसाइड कर लूं। वो डरते हैं कि अब अलाइज पावर हमारे साथ वही करेगी जो उन्होंने ज्यूज़ के साथ किया था। तो अब सवाल ये है कि अलाइज पावर ऐसा क्या करेगी कि हेलमुत के पिता इतना डर गए कि उनको अपनी ज़िंदगी से ज़्यादा प्यारी मौत लगने लगी थी। इस कन्वर्सेशन के अगले दिन दोस्तों हेलमुत के पिता हेलमुत के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने के लिए उसको जंगल में लेके जाते हैं और it was the very last happy moment of his life. जब ये मोमेंट ख़त्म होता है, दिन ख़त्म होता है, उसके बाद हेलमुत के फिजिशियन पिता ऑफिस में जाते हैं और अपने आप को वहीं पे गोली से मार लेते हैं और सुसाइड कर लेते हैं। ऐसा उन्होंने इसलिए किया क्योंकि उनको डर लग रहा था कि यदि वो जिंदा रहेंगे तो अलाइज पावर उनको मार डालेगी। तो अलाइज पावर ऐसा क्या करती? हेलमुत के पिता नाजीवाद के समर्थक थे, हिटलर के समर्थक थे और इसी की सज़ा उनको मिलने वाली थी यदि वो जिंदा रहते तो। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों कि अलाइज पावर क्यों उनको इतनी सख्त सज़ा देने जा रही थी, जिसकी वजह से उन्होंने अपने आप को मारना बेहतर समझा। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों अलाइज पावर की। So without any further delay let's start. और अलाइज पावर दोस्तों world war1 में एक बहुत महत्वपूर्ण शक्ति बनके सामने आई। world war1 यूरोप में कई देशों के बीच में लड़ा गया था और ये जो लड़ाई थी ये पूरे 4 वर्षों तक चलती रही। 1914 में ये युद्ध शुरू हुआ था और 1918 तक ये लगातार चलता रहा। इस लड़ाई में allied powers versus central powers के बीच में युद्ध था। तो अब बात आती है दोस्तों कि कई बार एमसीक्यू पूछ लिया जाता है कि अलाइड पावर्स में कौन-कौन से देश थे या फिर सेंट्रल पावर्स में कौन-कौन से देश थे, तो इनको याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम इसकी देखते हैं कौन-कौन से देश थे, जैसे ब्रिटेन, फ्रांस, यूएसएसआर यानी रशिया, यूएसए, जापान, सर्बिया, इटली। तो ये जो 7 देश थे ये अलाइड पावर का हिस्सा थे। दूसरी तरफ ये किससे लड़ाई कर रहे थे? ये सेंट्रल पावर से world war1 में उलझे हुए थे। सेंट्रल पावर्स में सिर्फ 4 देश थे, जर्मनी, बुल्गारिया, ओटोमन एम्पायर और ऑस्ट्रो हंगरी। तो जैसे मैंने अभी आपको बताया कि एमसीक्यू में डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाता है कि सेंट्रल पावर्स में कौन-कौन से देश थे या अलाइड पावर्स में कौन-कौन से देश थे, तो इनको याद रखना बहुत ही ट्रिकी सवाल होता है, दिमाग खराब करने वाला सवाल होता है। तो इसी के लिए आज मैं आप सभी के सामने लेके आई हूँ एक छोटी सी ट्रिक जो आपको एग्जाम में हेल्प करेगी, ये मेरा मानना है।
तो अगर हम बात करें अलाइड पावर्स की, तो अलाइड पावर्स में जो कंट्रीज थी उसको याद करने की ट्रिक है ब्रूसी जे एफ। क्या ट्रिक है? ब्रूसी जे एफ, यानी कि बी से ब्रिटेन, आर से रशिया, यू से USA, S for Serbia and I से आ जाएगा आपका इटली। तो ये हो गई पांच अलाइड पावर्स प्लस जापान और फ्रांस, तो ये हो गई आपकी सात की सात अलाइड पावर्स। दूसरी तरफ बात आती है सेंट्रल पावर्स को याद रखने की, तो छोटी सी ट्रिक है बागो, जैसे Bulgaria, A for Austro Hungary, G for Germany and O for Ottoman Empire. ठीक है, तो I hope आपको आज की ये ट्रिक पसंद आई होगी। सेंट्रल पावर्स को बागो की ट्रिक देने का मेरा दूसरा मकसद ये भी है दोस्तों कि इससे हमें ये याद रहेगा कि ये भाग गए थे world war1 में, यानी हार गए थे। अलाइड पावर ने इनको भगा दिया था, बोल दिया था कि आप यहाँ से भागो, तो इसलिए इसको ट्रिक दी गई है भागो। तो हमने क्या देखा, अलाइड पावर्स जीत गई थी, सेंट्रल पावर्स हार गई थी। तो वही अब हम देखेंगे। होता क्या है दोस्तों कि 1914 में जब ये युद्ध शुरू होता है तो लगातार चार साल तक ये युद्ध चलता रहता है और 1918 में ख़त्म होता है। इस युद्ध में विनर के रूप में हमारे सामने आती है अलाइड पावर्स यानी ब्रूसी जेएफ और हारती है सेंट्रल पावर्स यानी बागो। तो जब ये सेंट्रल पावर्स हार जाती है तो सबसे बड़ा जो असर पड़ता है जर्मनी पे पड़ता है। हारते ही जर्मन किंग एब्डिकेट कर देता है, यानी कि वो रिज़ाइन कर देता है और जैसे ही जर्मन किंग रिज़ाइन करता है वैसे ही जर्मनी में पार्लियामेंट पिक्चर में आ जाती है। पार्लियामेंट जब आती है तो अपने साथ डेमोक्रेसी लेके आती है और जैसे ही डेमोक्रेसी आती है तो वीमर रिपब्लिक नाम की एक पार्टी जर्मनी में इलेक्शन जीत के अपनी सत्ता स्थापित करती है। यानी कि हमने क्या देखा कि world war1 के बाद वीमर रिपब्लिक नाम से एक डेमोक्रेटिक पार्टी आती है जो जर्मनी में डेमोक्रेसी लेके आ जाती है। अब इसके बाद क्या होता है दोस्तों, वही हम यहाँ पे देखेंगे कि जैसा कि आप सभी को पता है कि इधर जर्मनी जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हार जाता है तो ना सिर्फ जर्मनी हारता है बल्कि जितने भी यूरोपियंस होते हैं इन सभी के रिसोर्सेज ख़त्म हो जाते हैं। चार साल तक कोई देश अगर लड़ाई में लड़ा हुआ है तो उसको अपने रिसोर्सेज यूज़ करने पड़ेंगे, ठीक है, आर्मी को सप्लाई देनी पड़ेगी, वो सप्लाई लगातार बनी रहे तो उसके लिए रिसोर्सेज का इस्तेमाल होता है और ये रिसोर्सेज ड्रेन हो जाते हैं और पूरे यूरोप में अब रिसोर्सेज की कमी हो जाती है। जर्मनी की अगर मैं बात करूँ तो शुरुआत में यानी 1914-15 में जर्मनी ने तरक्की की थी, यानी कि युद्ध में वो जीत रहा था। फ्रांस और बेल्जियम की काफ़ी सारी टेरिटरीज को जर्मनी ने अपने अंडर में कर लिया था। लेकिन पिक्चर कब चेंज होती है?
पिक्चर तब चेंज होती है जब यूनाइटेड स्टेट्स 1917 में वर्ल्ड वॉर वन का हिस्सा बनता है और वो अलाइड पावर्स में आ जाता है। तो जब यूनाइटेड स्टेट्स अलाइड पावर को ज्वाइन करता है, उसके ज्वाइन करते ही जर्मनी हारने लगता है, सेंट्रल पावर्स हारने लगती है और नवंबर 1918 में वर्ल्ड वॉर वन खत्म हो जाता है और सेंट्रल पावर्स हार जाती है। रिजल्ट क्या रहता है कि जर्मन किंग रिजाइन कर देता है और इससे पार्लियामेंट्री पार्टीज जो है जर्मन की पॉलिटिक्स में आ जाती है। इसके बाद क्या होता है दोस्तों कि वीमर गणराज्य यानी वीमर रिपब्लिक जब जर्मनी में आती है तो इससे क्या होता है, डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण होता है और एक फेडरल स्ट्रक्चर आता है पूरे के पूरे जर्मनी में, यानी कि संघीय ढांचा। दो सदन बनते हैं, जैसे इंडिया में है लोकसभा और राज्यसभा, कुछ इसी तरीके का एक संघीय ढांचा जर्मनी में आता है विद अ कॉन्स्टिट्यूशन। तो अब यहाँ पे क्या आ गया, मतलब यहाँ पे डेमोक्रेसी आ गई। तो जब जर्मनी में डेमोक्रेसी आ जाती है तो जो इलेक्शन होते हैं उन इलेक्शंस के थ्रू जर्मन पार्लियामेंट के मेंबर्स चुन के आने लगते हैं। इलेक्शन में सभी लोग बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, चाहे वो वुमेन हो चाहे मैन हो, सभी लोग इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं, यानी यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज जर्मनी में आ जाती है। जैसे ही ये पार्टी जीत के आती है जर्मनी में, अपनी सत्ता स्थापित करती है, वैसे ही अलाइज पावर इनविटेशन देती है यूरोप की बाकी कंट्रीज़ को कि अब जर्मनी के साथ एक समझौता करना है और इस समझौते के तहत प्लीज़ आप सभी इस मीटिंग में ज़रूर आइएगा। तो क्या होता है दोस्तों कि समझौते के नाम पे ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स की जाती है, यानी वर्साई की ट्रीटी होती है और ये बहुत ही ज़्यादा ह्यूमिलिएटेड और हार्श ट्रीटी होती है और जिसकी वजह से हिटलर का उदय होता है। तो अब बात करते हैं कि वीमर रिपब्लिक के साथ ये जो वर्साइल्स की ट्रीटी थी ये क्या थी। तो इधर देखिए दोस्तों, जब ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स होती है तो जून 1919 में होती है। इसमें जर्मनी को बोला जाता है कि आप रिस्पॉन्सिबल हो, आपकी वजह से युद्ध हुआ है, पूरा यूरोप बर्बाद हो गया है सिर्फ जर्मनी की वजह से, और आपको अब इसका कंपेंसेशन करना पड़ेगा। कंपेंसेशन में क्या किया गया दोस्तों, जर्मनी से उसकी बहुत सारी कॉलोनीज़ को छीन लिया गया। जो भी कॉलोनीज़ जर्मनी ने वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पे जीती थी, जैसे फ्रांस और बुल्गारिया की कई सारी कॉलोनीज़, तो उन सभी को जर्मनी को बोला गया कि वापस करो। जर्मनी की वन टेंथ पॉपुलेशन को गुलाम बना लिया गया, थर्टीन परसेंट इसकी लैंड सीज कर ली गई, इसके सारे रिसोर्सेज ड्रेन कर लिए गए। जर्मनी की जो मिलिट्री थी उसको डीमिलिटराइज कर दिया गया, यानी कि जर्मनी को परमिशन नहीं थी कि वो अपनी मिलिट्री रखे। इससे क्या हुआ, जर्मनी की शक्ति कमज़ोर हो गई। अलाइड आर्मीज ने राइनलैंड को भी ऑक्यूपाई कर लिया।
यानी कि अब सीधा सीधा कह सकते हैं कि जर्मनी एक स्लेव बन चुका था। तो वर्साइल्स की ट्रीटी बहुत भयानक तरीके से जर्मनी के ऊपर इम्पोज की गई थी और सिर्फ और सिर्फ जर्मनी को ही इस world war1 का रीज़न बताया गया था। तो अब देखिए क्या-क्या जर्मनी ने खोया। अपनी ओवरसीज कॉलोनीज खो दी, 1/10 ऑफ इस पॉपुलेशन खो दी, अपनी 13% टेरिटरीज खो दी, अपना आयरन जो 75% आयरन था जर्मनी ने वो खो दिया। आयरन एक बहुत ही रिच मिनरल था, आयरन और कोल, तो ये दोनों ही जर्मनी ने खो दिए। 26% उसका कोल फ्रांस, पोलैंड, डेनमार्क और लिथुआनिया को दे दिया गया। यानी कि एक तो जर्मनी की जो अर्थव्यवस्था थी आयरन से चलती थी और दूसरा कोल से चलती थी, और दोनों को ही जर्मनी से छीन लिया गया। तो अब जर्मनी बर्बाद हो गया। अलाइड पावर्स ने जर्मनी को कंट्रोल करने के लिए उसको डीमिलिटराइज कर दिया, यानी कि जर्मनी की मिलिट्री पे भी बहुत कड़े प्रतिबंध लगा दिए गए। जर्मनी को बोला गया कि आप 6 बिलियन यूरो पे करेंगे जिससे कि जितनी भी अलाइड पावर्स हैं युद्ध में हुई क्षति को पूरा कर सके। तो allied armies also occupied resource rich Rhineland. तो एक तो उन्होंने आयरन अपने कब्जे में ले लिए, कोल माइंस अपने कब्जे में ले ली, अब उन्होंने रिसोर्स जो मिनरल्स रिच एक देश, एक शहर था राइनलैंड जर्मनी का, उसको भी अलाइड पावर ने अपने शिकंजे में ले लिया। इससे क्या हुआ दोस्तों कि वर्साय की संधि से जर्मनी पूरी तरीके से बर्बाद हो गया। इफेक्ट क्या रहा इस वॉर का? world war1 जब होता है तो इसका ये इफेक्ट रहता है कि पूरा का पूरा जो यूरोपियन कॉन्टिनेंट है साइकोलॉजिकली और फाइनेंशियली बर्बाद हो जाता है। ऑब्वियस सी बात है, 4 साल तक यदि कोई युद्ध चलता है तो फिर उससे तबाही ही आएगी, कोई अच्छी बात तो आएगी नहीं। यूरोप डेप्टर्स में बदल जाता है, यानी कि, अ, यूरोप के ऊपर बहुत भारी कर्ज आ जाता है। Weimar Republic was made to pay for the sins of old empire. Old empire में यानी कि मोनार्कियल सिस्टम जो था, राजा ने जो भी किया उसकी करनी का सज़ा वीमर रिपब्लिक को मिली, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ, वीमर रिपब्लिक के जितने भी सपोर्टर्स थे, जैसे ही Weimar Republic treaty of Versailles sign करके वापस आते हैं जर्मनी में, तो क्या होता है दोस्तों कि जर्मन के लोग बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं। वीमर रिपब्लिक को नवंबर क्रिमिनल्स का नाम दे दिया जाता है। नवंबर यानी नवंबर में world war1 ख़त्म हुआ था, याद होगा आपको, तो इसीलिए वीमर रिपब्लिक को नवंबर क्रिमिनल्स का नाम दिया जाता है। और अपने ही देश में वीमर रिपब्लिक को जो है कड़ी विरोध का सामना करना पड़ता है। सोल्जर्स को सिविलियन और मीडिया से ऊपर रखा गया, सोल्जर्स को ग्लोरीफाई किया गया, ठीक है। ऐसा बोला गया कि सोल्जर्स बहुत अच्छे हैं, इनकी ज़िंदगी बहुत अच्छी चल रही है, लेकिन अगर देखा जाए तो सोल्जर्स की ज़िंदगी भी बहुत ज़्यादा वल्नरेबल हो गई थी। पीपल जो थे अब डिक्टेटरशिप को अच्छा मानने लगे। उन्होंने कहा हमें डेमोक्रेसी नहीं चाहिए, तुम लोगों ने यानी वीमर रिपब्लिक ने देश को बर्बाद कर दिया, बेच दिया, ये डेमोक्रेसी होती है तो हमें डेमोक्रेसी नहीं चाहिए। यही था दोस्तों युद्ध के प्रभाव। लोगों ने वीमर रिपब्लिक को कंट्री सेलर्स के नाम से बुलाने लगे, चीटर्स के नाम से बुलाने लगे। इनको बोला गया कि आप नवंबर क्रिमिनल्स हो, आपकी डेमोक्रेसी हमें नहीं चाहिए। अब लोगों की बहुत बड़ी डिमांड आने लगी कि हमें डिक्टेटरशिप चाहिए। इसी डिमांड को पूरा करने के लिए हिटलर का उदय होता है। किस तरीके से वो हम कल के सेशन में देखेंगे। आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अगर हाँ तो like, share and subscribe to our channel and press the bell icon for more updates. Most importantly stay home, stay safe, God bless you all. जय हिंद।